हेलो दोस्तों, मैं हूं Sana Khan. Welcome है आपका मेरे YouTube channel Sana Ayurveda पर। मैं फिर हाजिर हूं आपके सामने एक न्यू वीडियो लेकर। तो दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं Hair growth के ऊपर। तो ये Hair growth के ऊपर आज मैं आपको कोई रेमेडी नहीं बताने वाली, सिर्फ फाइव टिप्स बताने वाली हूँ जिसे फॉलो करके आपकी Hair growth super fast होने वाली है। तो दोस्तों अगर आपको भी लंबे बालों का शौक़ है और पर आपके बाल जल्दी ग्रोथ नहीं करते हैं तो आपको परेशान होने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। लंबे और घने बाल पाना कोई आसान बात नहीं होती। आजकल जिस तरीके से लोगों ने पोल्यूशन, अनहेल्दी डाइट को अपना लिया है, उससे बालों की ग्रोथ नहीं होती है, बल्कि हेयर फॉल भी बहुत जल्दी होने लगता है और बाल समय से पहले सफ़ेद भी होने लगते हैं। बालों की ग्रोथ कई बार धूल मिट्टी, गंदगी और प्रॉपर Hair care ना करने की वजह से भी रुक जाती है। कई बार हम केमिकल शैम्पू का यूज़ करने से भी अपने बालों को बेजान बना देते हैं, जिससे बाल टूटने लगते हैं और जब एक बार बाल टूटने लगते हैं तो फिर उनकी ग्रोथ भी रुक जाती है। लेकिन दोस्तों आपको इससे परेशान होने की भी बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आपको अगर लंबे बालों का शौक़ है तो आज की वीडियो आपके लिए काफ़ी बेनिफिशियल होने वाली है। और आज की वीडियो को अगर आप फॉलो करते हो, जैसे मैं बताती हूँ बिल्कुल सेम वैसे अगर आप इसे फॉलो करते हो तो दोस्तों यकीन मानिए एक से दो मंथ में आपके बालों की ग्रोथ में काफ़ी इम्प्रूवमेंट आएगी, यानी काफ़ी ग्रोथ होगी, इंक्रीज होंगे आपके बाल। तो दोस्तों आज की वीडियो को हम देख लेते हैं। आज मैं आपको फाइव टिप्स बताऊंगी जिसको आपको फॉलो करना आपकी Hair growth के लिए काफ़ी बेनिफिशियल होने वाला है। नंबर वन है ऑयल, यानी बालों में ऑयल ना लगाने से बालों की ग्रोथ रुक जाती है। यदि आप ऑयल नहीं लगाती हो तो आपकी Hair growth काफ़ी स्लो होती है। दोस्तों मैंने ऑयल के ऊपर पहले से ही एक वीडियो बनाई है कलौंजी ऑयल, और उस ऑयल में मैंने जितनी भी चीज़ें मिलाई हैं वो आपकी Hair growth को सुपर फास्ट करती हैं। आपको अब इसे लगाना कैसे है, आपको अपने ऑयल को स्कैल्प पर लगाना है और पंद्रह मिनट हल्के हाथों से मसाज करनी है। आपको ऐसा वीक वन वीक में थ्री से फोर टाइम्स करना है। नंबर टू है हर दिन बाल ना धोएं, यानी कुछ लोगों को लगता है कि बालों को हर दिन साफ़ करने से बाल मजबूत हो जाते हैं। बेशक ऐसा करने से बाल साफ़ तो होंगे ही, लेकिन इससे बाल हेल्थी नहीं रहते। हर दिन बाल धोने से स्कैल्प पर मौजूद नेचुरल ऑयल कम हो जाता है और यही ऑयल होता है जिससे आपके बाल हेल्थी रहते हैं। नंबर थ्री, ट्रिम करवाते रहें, यानी बाल लंबे रखें पर बीच बीच में उसे ट्रिम करवाना भी ज़रूरी होता है। ऐसा करने से बाल घने होते हैं, बालों को मजबूती मिलती है और बालों की ग्रोथ भी सुपर फास्ट होती है।
नंबर फोर, केले का मास्क लगाएं, यानी फलों में से केला बालों के लिए हेल्थी होता है। इसे खाने से बालों की ग्रोथ जल्दी होती है, साथ ही इससे तैयार हेयर मास्क भी काफ़ी बेनिफिशियल होता है। केले में विटामिन ए और विटामिन सी और साथ ही विटामिन ई के अलावा कई पोषण तत्व मौजूद होते हैं जो बालों को मॉइस्चर और मजबूती देते हैं। केले हेयर मास्क कैसे बनाना है इसके ऊपर मैं पहले से ही वीडियो बना चुकी हूँ, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप जाके उसे फॉलो कर सकते हैं। तो नंबर फाइव पॉइंट है यहाँ पे, शरीर को हाइड्रेट रखें, यानी ये सबसे लास्ट का और सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट है। यानी कुछ लोग बहुत कम पानी पीते हैं। बालों को पोषण देने के लिए पानी पीना बहुत ज़रूरी है, इससे बालों की ग्रोथ फास्ट होती है। पानी पीने से बाल घने भी होते हैं। हर दिन आठ से दस गिलास पानी आपको ज़रूर पीना चाहिए। अगर आप दिन में एक बार डिटॉक्स वाटर पीते हैं तो आपको उससे और भी ज़्यादा बेनिफिट होता है। अब ये डिटॉक्स वाटर कैसे बनाते हैं इसकी रेमेडी मैं बहुत जल्दी आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ, तो आप मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो दोस्तों ये फाइव टिप्स जो आज मैंने आपको बताई हैं, इसको फॉलो करके आप बहुत ही जल्दी अपने बालों की ग्रोथ को फास्ट कर सकते हो, अपने बालों को हेल्थी बना सकते हो। तो दोस्तों आज की वीडियो आपको कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक ज़रूर करिए और अपने दोस्तों और फैमिली के साथ शेयर करना ना भूलिए। तो दोस्तों अब मेरा होता है जाने का वक्त, तो अब मैं आपको मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में न्यू टिप्स के साथ। जब तक के लिए अपना ख्याल रखिए और अपनी दुआओं में मुझे याद रखिए। और जाते जाते दोस्तों कहना चाहूँगी, आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हो, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो जब तक के लिए बाय बाय, अल्लाह हाफिज़।